कोन्निचिवा मिनासान। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं सब? प्रस्तुत है सरल जापानी यूट्यूब चैनल पर पाठ 25 आत्म परिचय, जिसके अंतर्गत हम अभिवादन, नाम और नागरिकता के द्वारा अपना परिचय देंगे। पिछले चार पाठों में हमने जापानी में अभिवादन, वाक्य संरचना, नाम और उपनाम और सम्मान सूचक उपाधियों के बारे में जाना। आज के पाठ में हम जानेंगे कि अपना आत्म परिचय हम कैसे दे सकते हैं जापानी में, यानी कि सेल्फ इंट्रोडक्शन किस तरह से दिया जाता है। आत्म परिचय, जिसे जापानी में जीको शोकाई कहते हैं। अब ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, इसमें दो सज्जन खड़े हैं एक दूसरे के तरफ मुंह करके। दोनों मुस्कुरा रहे हैं, दोनों सामने झुके हुए हैं एक दूसरे की तरफ, और दोनों के हाथ में उनका जो बिजनेस कार्ड है या विजिटिंग कार्ड है वो है, और दोनों हाथों से एक दूसरे को अपना विजिटिंग कार्ड दे रहे हैं। तो ये सब जो जो विशेषताएं इस तस्वीर में हम देख रहे हैं, ये दरअसल जापानी संस्कृति का अंग है। और इसी तरह से जब दो लोग एक दूसरे से मिलते हैं और पहली बार मिलते हैं तो इस तरह से वे पेश आते हैं। तो इनमें से बाईं तरफ हैं भारत से मिस्टर रोहित, यानी जापानी में अगर कहें तो रोहित सन, और दाईं तरफ हैं तानाका सन जो जापान से ही हैं। तो आइए देखें कि ये दोनों अपना अपना परिचय किस तरह से देते हैं एक दूसरे को। रोहित सान कहते हैं, hajimemashite, watashi wa Rohito desu, Indojin desu, douzo yoroshiku onegaishimasu। अब तानाका सान कहते हैं, hajimemashite, watashi wa Tanaka desu, nihonjin desu, douzo yoroshiku onegaishimasu। तो इसका क्या अर्थ हुआ? hajimemashite, हम इसके बाद जो आने वाले जो स्लाइड्स हैं उसमें हम देखेंगे कि इनके अर्थ क्या हैं। सबसे पहले जो उच्चारण है ये आप ध्यान से देखें कि पहली लाइन क्या है, hajimemashite, उसके बाद watashi wa Rohito desu, Indojin desu, douzo yoroshiku onegaishimasu। ये सब हिरागाना में लिखा हुआ है और जो लाल और नीले रंग में लिखे हुए हैं वो काताकाना है, आप समझ ही गए होंगे। और इसी तरह से तानाका सान कहते हैं, hajimemashite, watashi wa Tanaka desu, nihonjin desu, douzo yoroshiku onegaishimasu।
Hindi में अगर हम इसकी, इसको ट्रांसक्राइब करें तो hajimemashite watashi wa Rohito desu, indojin desu, douzo yoroshiku onegaishimasu. Hajimemashite watashi wa Tanaka desu, nihonjin desu, douzo yoroshiku onegaishimasu. तो ये जो उच्चारण है, जिस तरह से हम शब्दों का उच्चारण कर रहे हैं, इसी तरह से किया जाता है। जैसे उदाहरण के तौर पर योरोशिकु लिखा हुआ है यहाँ पे, योरोशिकु लिखा हुआ है, लेकिन आप जब इसे बोलेंगे जापानी में तब इसको आप योरोशिकु बोलेंगे, योरोशिकु onegaishimasu. शिमासु नहीं बोलेंगे, onegaishimasu. तो इन सब के बारे में हमने जो उच्चारण का जो हमारा पार्ट था इसी सीरीज का, उसमें हमने इन सब के बारे में जो डिस्कशन है वो किया है उसमें, तो ज़रूर आप उन वीडियोस को भी अवश्य देखें अगर आपने नहीं देखे हैं तो। तो अब हम जानेंगे कि इन सब का क्या अर्थ है। तो शुरू करते हैं hajimemashite से। Hajimemashite इसका अर्थ है ये एक अभिव्यक्ति है, यानी कि एक एक्सप्रेशन है। इस अभिव्यक्ति का प्रयोग किसी से जीवन में पहली बार मिलते समय किया जाता है, यानी कि केवल पहली बार, यानी कि जो सब्सिक्वेंट जो मीटिंग्स होंगी, जो अगली मुलाकातें होंगी, उनमें hajimemashite नहीं बोला जाएगा, केवल एक ही बार बोला जाता है एक व्यक्ति के लिए। इसके अर्थ की तुलना, यानी कि hajimemashite का जो अर्थ है इसकी तुलना Hindi के नमस्कार, आप कैसे हैं या आपसे मिलकर प्रसन्नता हुई से की जा सकती है। हाजिमारू, हाजिमारू का अर्थ है बेसिकली शुरू करना, यानी कि ये एक क्रिया है शुरू करना, और इस प्रस्तुत परिचय, आत्म परिचय के संदर्भ में शुरू करने से तात्पर्य है एक नए रिश्ते या संपर्क की शुरुआत करना, यानी कि दोनों के बीच में एक एसोसिएशन शुरू हो रहा है। उसके बाद है वाताशिवा रोहितो देस या वाताशिवा तानाका देस, यानी कि वाताशिवा नाम देस। तो इसका अर्थ आपको पता ही होगा क्योंकि पार्ट 22 में हमने वाक्य संरचना वाले पार्ट में हमने इसकी विस्तृत चर्चा की है। तो मैं रोहित हूँ, मैं तानाका हूँ, यही है वाताशिवा रोहित देस का अर्थ। तो इसमें वा जो पार्टिकल है और देस जो वर्ब है या जो से हम क्रिया भी कह सकते हैं और एक योजक के रूप में भी यानी कि कोप्यूला के रूप में भी हम इसे देख सकते हैं। तो पार्ट 22 जरूर देखें कि किस तरह से वाताशिवा नाम देस वाक्य बना है। रोहितो ये एक काताकाना शब्द है। पार्ट 11 से 15 तक काताकाना की हमने विस्तृत जानकारी दी गई है इन पाठों में, तो अगर आपने नहीं किए हैं तो उनका भी प्रयोग करें, उन, आ, उन्हें भी फॉलो करें ताकि आप अपना नाम, अगर आप जापानी नहीं हैं, अगर आप आ, किसी भी विदेशी नाम को जापानी में लिखना चाहते हैं तो रोहितो, इस तरह से रोहितो जो नाम है या फिर अपना कोई भी नाम आप काताकाना में लिख सकते हैं इन पाठों के ज़रिए। उसके बाद तानाका ये कांजी है। पाठ सत्रह और बीस में ये जो दो कांजी है जो धान के खेत की और ये जो नाका, ता और नाका, ये दो कांजी के बारे में हमने पार्ट सत्रह और बीस में जाना है और पार्ट तेईस में हमने नाम व उपनामों के बारे में जाना जापानी के तो वहाँ पे तानाका की चर्चा की गई है। तो इन पाठों का अवश्य अध्ययन करें। वाताशिवा नामदेश से संबंधित एक और बात है, वाताशी की कांजी। वैसे तो आप वाताशी को आप हिरागाना में भी लिख सकते हैं ऐसे, वाताशी, लेकिन इसकी कांजी भी है। ये कांजी कक्षा एक की कांजी की सूची में सम्मिलित नहीं है, इसलिए हमने ये अभी तक नहीं किया है। लेकिन अगर आप चाहें तो आप यहाँ से सीख सकते हैं जो स्ट्रोक ऑर्डर है। यह है पहला स्ट्रोक, दूसरा स्ट्रोक, तीसरा स्ट्रोक, चौथा स्ट्रोक और यह है पांचवा स्ट्रोक। और इसी तरह से छठा स्ट्रोक और सातवां स्ट्रोक। तो ये है वाताशी की कांजी और वाताशी का अर्थ है मैं। उसके बाद जो तीसरी पंक्ति है वो है वाताशिवा इंदोजिन देस या वाताशिवा nihonjin देस। तो आप समझ ही गए होंगे कि इसमें अपने देश का नाम बताया जा रहा है। वाताशिवा देश का नाम जिन देश। तो जिन का अर्थ है कि नागरिक, उस किसी देश का नागरिक, किसी देश का सिटीजन। तो मैं भारतीय हूँ या मैं जापानी हूँ, यही है इस पंक्ति का अर्थ। इसमें एक बार फिर पार्ट 22 में वाक्य संरचना को देखें और काताकाना और कांजी के इन पाठों को जो बताया गया है इस स्लाइड में, उन्हें अवश्य देखें ताकि आपको समझ में आए कि ये शब्द कैसे बन रहे हैं। वाताशिवा इंदोजिन देस, वाताशिवा nihonjin देस। इसके बाद douzo yoroshiku। douzo yoroshiku इस वाक्यांश यानी इस फ्रेज का प्रयोग hajimemashite के साथ आत्मपरिचय देते हुए किया जाता है। तो hajimemashite और douzo yoroshiku आपस में जुड़ा हुआ है और douzo yoroshiku का भावार्थ है आपसे मिलकर खुशी हुई, आपसे मिलकर प्रसन्नता हुई। ये सामने वाले व्यक्ति से एक निवेदन मात्र है कि भविष्य में भी उनका साथ यूँ ही बना रहे। douzo का अर्थ है कृपया, या जैसे अंग्रेजी में हम प्लीज कहते हैं, वो है douzo। और yoroshiku का अर्थ है मेरी शुभकामनाएँ या अभिनंदन प्रेषित करें या व्यक्त करें।
तो इस तरह से जो सब कुछ मिलाकर दोजो योरोशिकु, औपचारिक जापानी में योरोशिकु का प्रयोग किसी को शुभकामनाएँ प्रेषित करने के लिए भी किया जाता है। जैसे कि उदाहरण अगर हम लें, होंदा-सान नी योरोशिकु, होंदा-सान को मेरी शुभकामनाएँ प्रेषित करें। तो इस संदर्भ में भी योरोशिकु का प्रयोग किया जा सकता है। जरूरी नहीं कि सिर्फ अपना ही परिचय देने के लिए इसका प्रयोग किया गया हो, आप किसी को अपनी शुभकामनाएँ भेजने के लिए भी योरोशिकु का प्रयोग कर सकते हैं। और उसके बाद जो अंतिम फ्रेज है वो है onegaishimasu। ये भी एक निवेदन है, एक नए संपर्क या नए रिश्ते की शुरुआत करने का। ये एक अर्जी है सामने वाले व्यक्ति के प्रति कि वे भविष्य के लिए इसे अनुमोदित करें। यानी कि कुल मिलाकर hajimemashite douzo yoroshiku onegaishimasu, इस पूरी जो ये जो पूरा जो ये जो पूरी अभिव्यक्ति है, इसका अर्थ है कि नमस्कार, आपसे मिलकर प्रसन्नता हुई, मेरी शुभकामनाएँ स्वीकार करें, भविष्य में भी आपके साथ संपर्क में रहना चाहूंगा। दोस्तों यहाँ पे कुछ स्पेलिंग मिस्टेक है, आपके साथ हो गया है, ये आपके साथ होना चाहिए। तो hajimemashite douzo yoroshiku onegaishimasu, इसका अर्थ है नमस्कार, आपसे मिलकर प्रसन्नता हुई, मेरी शुभकामनाएँ स्वीकार करें, भविष्य में मैं भविष्य में भी आपके साथ संपर्क में रहना चाहूंगा। तो अब हम इसे समराइज कर लें कि आज हमने जो सेल्फ इंट्रोडक्शन सीखा है वो क्या है। तो देखिए, हिरागाना आपको अब तक पढ़ना आ जाना चाहिए क्योंकि ये अब हम 25वें पार्ट में पहुंच गए हैं। तो हिरागाना में हमने काफ़ी कुछ कर लिया है। तो हिरागाना के जो जो कैरेक्टर्स हैं ये आपको देखते ही समझ में आ जाने चाहिए कि ये क्या लिखा हुआ है, ताकि आप जितनी जल्दी अंग्रेजी और हिंदी को छोड़कर जापानी को पढ़ने लगेंगे तो उतनी जल्दी आप इसे आगे भी सीख पाएंगे। तो ये लिखा हुआ है जीको शोकाई, जी को शोकाई, और ये है hajimemashite watashi wa Rohito desu, Indojin desu, douzo yoroshiku onegai shimasu। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जिन की कांजी है जिसे हमने कांजी के पार्ट में किया था, यानी कि व्यक्ति। इंडोजिन मतलब भारत का व्यक्ति यानी भारतीय नागरिक। इसी तरह से hajimemashite watashi wa Tanaka desu, nihonjin desu, ये निहोन जापान की कांजी है और ये तानाका की कांजी है। ये कैसे बने हैं जैसा कि हमने बताया आपको कांजी के पार्ट और उपनाम के पार्ट में इनकी जानकारी मिलेगी। और ये एक बार फिर से जिन की कांजी है यानी पर्सन रेडिकल है। वाताशिवा तानाका देस, nihonjin desu, douzo yoroshiku onegai shimasu। तो इस तरह से जो अपना आत्म परिचय है वो दिया जाता है।
कि नमस्कार, आपसे मिलकर प्रसन्नता हुई। मैं रोहित हूँ, मेरी शुभकामनाएँ स्वीकार करें, भविष्य में भी आपके साथ संपर्क में रहना चाहूँगा। और इसी तरह से तानाका सान कहते हैं, नमस्कार, आपसे मिलकर प्रसन्नता हुई, मैं तानाका हूँ, मैं जापान का रहने वाला हूँ, मेरी शुभकामनाएँ स्वीकार करें, भविष्य में भी आपके साथ संपर्क में रहना चाहूँगा। तो इस तरह से आत्म परिचय का ये पाठ अब यहीं समाप्त हुआ। हम अगले पाठ को लेकर बहुत जल्द उपस्थित होंगे। तब तक के लिए माता आईमाशो।